नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में विप्रो को डिस्कस करेंगे। Q1 के बाद के डाउन ट्रेंड के बाद अभी भी कंसोलिडेट निगेटिव ही दिख रहा है। तो रिसेंट के न्यूज़ और ट्रेंड को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। इस समय स्टॉक देखेंगे तो एक खबर क्या आया कि 63,333 शेयर कंपनी ने एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन के थ्रू अलॉट करा है, लगभग 64,000 आप मान करके चलिए। डिलीवरी देखेंगे तो बेटर है, लेकिन टेक्निकल अंडर परफॉर्म है। अपडेट्स में कुछ बड़े अपडेट्स तो है नहीं, क्वार्टरली नंबर्स वाला ही अपडेट दिख रहा है और जो वॉल्यूम है वो काफी नॉमिनल है। यहाँ यस बैंक, सॉरी, यहाँ अगर आप विप्रो को देखेंगे तो रिसेंट के लोअर प्राइस से लगभग 31% दौड़ा, उसके बाद Q1 के बिलो एक्सपेक्टेशन के बाद ब्रेकडाउन है। अब इस स्टॉक का मेजर रेजिस्टेंस 520 होगा, यानी जब तक 520 के ऊपर का ब्रेकआउट नहीं हो तब तक इस स्टॉक में मुझे लगता है कि ट्रेंड इग्नोर करेंगे। और लोअर साइड प्रोबेबिलिटी क्या है कि 470 और 440 जैसा लेवल भी दिख सकता है। तो इस समय बिल्कुल कॉशन बरते हैं, मुझे लगता है कि लॉन्ग ट्रेड करने से बचेंगे। 520 कंफर्मेशन है, इसके ऊपर ही आने दे, उसके बाद ही ट्रेंड लें। इस समय ये स्टॉक इसी रेंज में अगले एक डेढ़ दो महीने तक कंसोलिडेट होते दिख सकता है।